cricket जगत की दुनिया ने Rajinder Goel जी को खो दिया और उसी के बाद से पूरी cricket जगत की दुनिया शोक की लहर में डूब गई है। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नीव गोस्वामी और आप देख रहे हैं मुझे India News Sports के यूट्यूब चैनल पर। Rajinder Goel जी 77 साल यानी कि 77 इयर्स की 77 इयर्स की एज में हम सभी को छोड़कर चले गए और cricket जगत के cricket जगत ने एक कमाल के सितारे को खो दिया। अब इसी पर पूरे cricket जगत की दुनिया से प्रतिक्रिया निकल कर आ रही हैं, उनको हम आपके साथ साझा करना चाहते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बताएं तो Virat kohl ने क्या कहा, हम आपको ये बताते हैं। स्किपर Virat kohl ने Virat kohl ने कहा है, we have lost a legend in Rajinder Goel ji, him being the highest wicket taker in the history of Ranji Trophy. उन्होंने कहा राजेंद्र जी ने रणजी ट्रॉफी में सबसे ज़्यादा विकेट ली और आज हमने ऐसे लेजेंड को खो दिया। उन्होंने उनके करियर के बारे में भी विस्तार से बताया, साथ ही साथ उन्होंने ये जानकारी ट्वीट कर कर दी। BCCI अध्यक्ष यानी कि Sourav Ganguly ने भी इस पर दुख जताया है। BCCI BCCI अध्यक्ष क्या कहते हैं वो एक बार आपको बता देते हैं। उन्होंने कहा कि हमने एक जायंट, domestic cricket का एक जायंट, एक महारथी खो दिया। उन्होंने आगे लिखा, the Indian cricket committee has lost a giant of domestic cricket today, his staggering records tell you about his craft and control he had over it. उन्होंने कहा उनका कमाल का प्रदर्शन बताता है कि उनमें कितनी प्रतिभा थी और वो किस तरीके के उम्दा दर्जे के प्लेयर थे। आगे हम आपको बताते हैं Sachin Tendulkar ने उन्हें याद करते हुए क्या लिखा है। मास्टर ब्लास्टर ने उन्हें याद करते हुए लिखा है, saddened to hear about the passing away of Rajinder Goel ji, he was a stalwart of Indian domestic cricket, picking up more than 600 wickets in the Ranji Trophy. उन्होंने कहा 600 से ज़्यादा विकेट्स लेने वाले Rajinder Goel जी को आज हमने खो दिया है। साथ ही साथ उन्होंने rest in peace Rajinder Goel ji लिखकर उनके घर वालों के लिए संवेदनाएं भी जताई। अब इसके आगे हम बढ़ते हैं, इसके आगे हम आपको बताते हैं Ravi Shastri जी, कोच जो इंडियन टीम के इस वक्त करंट कोच है, उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा master of his craft, killer line and length in our training. मतलब कि उन्होंने कहा कि एक कमाल के प्लेयर जिसकी लाइन और लेंथ, जिसकी लाइन और लेंथ कमाल की रही उसके पूरे करियर में, आज हमने ऐसे खिलाड़ी को खो दिया। इसी खबर के बाद से एक शोक की लहर पूरे cricket जगत की दुनिया में दौड़ गई है और साथ ही साथ उनके परिवार के साथ भी सभी सभी ने संवेदना जताई है। तो आप इनकी इस दुखद निधन पर क्या कहना चाहेंगे ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और साथ ही साथ हमारे India News Sports के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।